हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं एनबीसीसी इंडिया लिमिटेड की क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो एनबीसीसी इंडिया में आप देखेंगे कंसिस्टेंटली फॉल अभी भी बरकरार है, कोई बड़े मूव्स स्टॉक में आते हुए नजर आ नहीं रहे हैं। अब ये क्यों है? क्योंकि आप देखें कि ओवरऑल मार्केट में कहीं ना कहीं करेक्शन बनते हुए नजर आ रहा है। निफ्टी भी आज अंडर परफॉर्म रहा, उसके वजह से मेजॉरिटी ऑफ द स्टॉक में पुल बैक देखने को मिला है। अब बात करें एनबीसीसी की अगर अकेले, तो यहाँ से अगर आप स्टॉक के रिटर्न्स अगर आंकें तो स्टॉक ने 17 दिन में 101% के रिटर्न्स निकाल दिए थे। तो सोचिए जब 17 दिन में अगर पैसे डबल हो गए आपके इन्वेस्टर्स के, तो फिर क्या आप इतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि स्टॉक यहाँ से जब करेक्शन दिखा रहा है तो थर्टी परसेंट का करेक्शन आ जाए? तो ऑब्वियसली इतना तो आपको लेके चलना होगा कहीं ना कहीं। जब स्टॉक ऊपर जाता है पैसे बनते हुए सबको अच्छे लगते हैं, जब नीचे आता है तो आदमी घबरा जाता है। वो इसलिए क्योंकि आदमी ने ऊपर के लिए लेवल पे कहीं ना कहीं फंसा है, कोई यहाँ फंसा है, कोई यहाँ फंसा है। और जाहिर सी बात है जब कोई भी स्टॉक भागता है तब सभी लोग फोमो के अंडर में आके तभी फंसते हैं, क्योंकि उनको लगता है कल फिर चलेगा और मेरा पैसा फिर बनेगा। और वहीं से आप देखें ऊपर से रिवर्सल्स बनना शुरू हो जाते हैं और फिर पैसे नहीं बनते हैं, तब लॉसेज हो जाते हैं। तो यहाँ पे कुछ फॉर्मेशन समझिए कि स्टॉक आने वाले दिनों में कैसा चलेगा। फिलहाल आज की बात करें तो स्टॉक में आज 139 के अराउंड यहाँ से रिवर्सल देखने को मिला है, क्योंकि मार्केट अंडर परफॉर्म हुआ, पुल बैक बना निफ्टी में, उसके वजह से मेजॉरिटी ऑफ द स्टॉक्स में एक रिवर्सल देखने को मिला है। तो सबसे ज़्यादा सेलर्स यहाँ थे, सेलर्स एक्टिव हुए वन ट्वेंटी, वन थर्टी टू के अराउंड यहाँ पे स्टॉक को गिराया और 131 के आसपास यहाँ पे कहीं ना कहीं क्लोजिंग हो गई। अब कल क्या होगा वो समझिए। कल के दिन अगर स्टॉक सही चलता है और ऊपर की दिशा पकड़ने की कोशिश करता है तो स्टॉक को यहीं पर सपोर्ट लेना होगा 132 के अराउंड। और यहाँ पे आप देखें तो पहले भी सपोर्ट बन चुका है, ये लेवल हो चुका और यहाँ कहीं से कुछ लेवल्स देख रहे हैं। अगर यहाँ रुक जाता है कल तब तो यहाँ से रिवर्सल के चांसेस रहेंगे, नहीं रुकता है तो फिर कल अपना स्टॉक फर्दर फॉलिंग में 128 का लेवल दिखाएगा कुछ यहाँ तक, और ये लेवल जब ब्रेक होएगा तो फिर जो नेक्स्ट सपोर्ट फिर अपन को देखने को मिलेगा वो रहेगा यहाँ से 125, 124 के आसपास यहाँ कहीं। तो ये कुछ शॉर्ट टर्म सपोर्ट मैं इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप देखें स्टॉक अब वीकली टीएफ पे बियरिश होने के लिए जा रहा है। वीकली टीएफ बियरिश होने का मतलब है कि स्टॉक अब ऑलमोस्ट आपका 2 से 3 हफ्ते वीकली टीएफ पे बियरिश होगा। तो ये सोचिए कि 2-3 हफ्ते अब स्टॉक नीचे गिरेगा या साइडवेज मोमेंटम पकड़ के रखेगा, क्योंकि बड़ी तेजी तो स्टॉक में अभी दिखाई नहीं दे रही है। वो हालांकि अलग बात है कि मार्केट में एकदम से कोई सडन मूव आ जाए, अप मूव आ जाए, निफ्टी पॉजिटिव हो जाए, सारे ही स्टॉक चलने लगे, तब बात अलग होती है, या कोई न्यूज़ आ जाए। अदरवाइज जिस हिसाब से एक नॉर्मल ट्रेंड चल रहा है प्राइस एक्शन के थ्रू अगर आप देखें तो स्टॉक धीरे धीरे अब बेयरिश होगा और वो कहीं ना कहीं 125 का लेवल भी रिटेस्ट करेगा। तो 125 अगर रिटेस्टिंग सक्सेसफुल हो जाती है तो, तो यहाँ से रिवर्सल के चांसेस बनेंगे, नहीं होता है तो फिर फर्दर फॉलिंग दिखाएगा एनबीसीसी आपका आने वाले दिनों में।
अब ये जितना भी है मैं प्राइस एक्शन के बेसिस पर ही कह रहा हूँ। यहाँ पे अगर आप देखें तो ऊपर से ये ट्रेंड लाइन भी ब्रेक नहीं हुई है अभी तक, यहाँ बनी थी, इस ट्रेंड लाइन के नीचे फॉल आता जा रहा है और अभी आप एक्सटेंड करें इस ट्रेंड लाइन को तो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर एक भी कैंडल नहीं निकली है, क्योंकि जब तक कोई बुलिश कैंडल यहाँ से ऊपर की दिशा में नहीं जाती और वो क्लोज नहीं होती है पॉजिटिव में, तब तक अंदाशे नहीं रहेंगे, क्योंकि कॉन्फिडेंट ही नहीं रहेगा बायर ऊपर की दिशा के लिए खरीदने के लिए। सारे ही लोग शॉर्ट सेल करने के लिए बैठेंगे और जब तक ये बुलिश कैंडल नहीं बनती है ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करने के लिए, जो ब्लू वाली ट्रेंड लाइन दिख रही है, तब तक कोई बड़े मूव भी नहीं आएंगे। आप देख लीजिएगा 150 ऊपर के लिए बड़ा हर्डल बन के तब भी रहेगा। तो जब तक स्टॉक में नीचे की दिशा आएगी तब तक आपको शॉर्ट ही करना है और जो लोग रहे ऊपर की दिशा में कहीं यहाँ कहीं फंसे हैं तो उनका कुछ नहीं किया जा सकता फिलहाल के लिए। यही है कि जब स्टॉक फर्दर फॉलिंग में आ रहा है, 125 लेवल टेस्ट कर रहा है अगर, तो एवरेज आउट करिए, यहाँ पे आप एड ऑन कर लीजिए, क्योंकि उसमें ही फिर आपका फ़ायदा रहेगा जब स्टॉक फिर से चलना शुरू करेगा। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि nbcc बहुत लंबे समय के लिए गिरा रहेगा, वो अपना एक टाइम पीरियड लेगा। क्योंकि जब स्टॉक ने 17 दिन में 101% के रिटर्न दे दिए तो डेफिनेटली कुछ दिन तो साइडवेज होगा। और कुछ दिन का मामले में अगर आप अभी तक का देख लें तो कितना साइडवेज हुआ अभी, आज आप देखें ट्वेंटी थर्ड थ्री डेज हो गए स्टॉक साइडवेज हो चुका है। और फर्दर अगर आप इसको और एक्सपेक्ट कर लें यहाँ कहीं तक तो थर्टी थर्टी वन डेज में भी और थर्टी फाइव डेज़ के आसपास अगर स्टॉक साइडवेज रहता है तो इतना चलेगा, क्योंकि 17 दिन में अगर आपके पैसे डबल हो गए हैं तो कहीं ना कहीं 30 से 35 दिन स्टॉक करेक्ट होगा, फिर उसमें एक मोमेंटम आएगा। आप देखें आरएसआई और जितने भी स्टॉकास्टिक जितने भी इंडिकेटर्स होते हैं सारे ही ऊपर के लेवल पे कहीं ना कहीं 100 के अराउंड डोल रहे थे ये। अब ये कूल डाउन होंगे, जब ये कूल डाउन होंगे तभी कोई नई बाइंग्स आएगी इनमें, अदरवाइज बाइंग्स इसीलिए नहीं आ रही थी क्योंकि हर आदमी को ये लग रहा था पैनिक है। ऊपर की दिशा में जो समझदार लोग थे वो बाय ही नहीं कर रहे थे, उन्हें पता था मार्केट में फॉल आने वाला है, यही रीज़न है। बट रिटेलर्स फंसे हैं क्योंकि उनको लग रहा था कि स्टॉक चलेगा अभी, डेफिनेटली ऊपर की दिशा में चलता जाएगा और इसी वजह से वो फंस गए हैं। फिलहाल के लिए स्टॉक में नीचे के लेवल्स मैंने आपको बता दिए, ये कुछ लेवल्स हैं, इनके हिसाब से नीचे अपन को देखने को मिलेगा। अगर फर्दर फॉलिंग होती है तो ये अपने सपोर्ट हो गए। रेजिस्टेंस के ऊपर की बात करें तो रेजिस्टेंस के मामले में आप देखें अभी कोई बड़े मूव्स तो आ नहीं रहे हैं। तो जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होती है ब्लू वाली, तब तक आप इसी को रेजिस्टेंस मान लीजिए, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होना बहुत इंपॉर्टेंट है ऊपर की दिशा में। जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होगी तो कोई अपमूव नहीं दिखाई देगा, तो यही आपकी रेजिस्टेंस है। जैसे जैसे अगर स्टॉक यहाँ कहीं आ जाता है फॉल करते हुए तो ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करना जरूरी है। जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होगी तो रेजिस्टेंस तब तक आपको इसी को मान के चलना है। तो होपफुली यहाँ मैंने nbcc में सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं, क्या कैसा मोमेंटम रहने वाला है। वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.